तो दोस्तों मैं Dharmesh आज करने जा रहा हूं iQOO Z9x और vivo T3x के बीच एक स्पीड टेस्ट कंपैरिजन। सबसे पहले दोनों ही डिवाइसेस को करते हैं रीस्टार्ट और तब तक बात करते हैं इनके specifications के बारे में। तो दोनों में ही आपको Snapdragon 6 Gen 1 processor मिलता है और इस स्पीड टेस्ट के लिए iQOO Z9x का लिया गया है 6GB RAM वाला वेरिएंट, वहीं vivo T3x का यूज किया गया है 4GB RAM वाला वेरिएंट। और यहाँ पर रीस्टार्ट टेस्ट हो चुका है फिनिश। थोड़ा सा यहाँ पर T3x जल्दी रीस्टार्ट हो गया as compare to iQOO Z9x। आगे बढ़ते हैं AnTuTu benchmark scores की तरफ। तो अगर टोटल की बात करें तो वहाँ कोई खास डिफरेंस नहीं है, 5.5 लाख के आसपास है। लेकिन अगर CPU scores की बात करें तो वहाँ बहुत बड़ा डिफरेंस है। iQOO Z9x का है लगभग 1.5 लाख के आसपास, वहीं 2 लाख के आसपास जाता है T3x का। यानी कि कॉमन यूज़ में AnTuTu के मुताबिक यहाँ पर T3x थोड़ा सा बेहतर परफॉर्म कर सकता है। GPU scores की बात करें तो वहाँ कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों का स्कोर लगभग 1,30,000 के आसपास है। दोनों ही डिवाइसेस AnTuTu 3D का लाइट वर्जन सपोर्ट करते हैं। अच्छे गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ आपको मिलती है इन स्कोर्स के मुताबिक। इसके अलावा मेमोरी स्कोर्स की बात करें तो डिवाइस की रीड एंड राइट स्पीड का स्कोर थोड़ा सा ज़्यादा है iQOO Z9x का। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा प्रैक्टिकली यूज़ की तरफ कि कैसा परफॉर्म करते हैं दोनों ही डिवाइसेस डेली यूज़ में। तो यहाँ ये कुछ एप्लीकेशन हैं जिनको बारी बारी से दोनों डिवाइसेस पर लॉन्च करके देखते हैं। तो क्रोम की बात करें तो ये थोड़ा सा Z9x पर जल्दी लोड हुआ। कैमरा देखते हैं तो कैमरा भी यहाँ पर Z9x पर जल्दी लोड हुआ और प्ले स्टोर भी अगेन Z9x पर जल्दी लोड हुआ। ये एक छोटा सा गेम है कैंडी क्रश, यानी कि शुरुआत में जब मैंने दो एप्लीकेशन ट्राई किए वो दोनों सेम टाइम पर लोड हुए। कैंडी क्रश भी यहाँ पर लगभग सेम टाइम पर ही लोड होता है, लेकिन थोड़ा सा जब आप आगे बढ़ते हो एप्लीकेशन थोड़े से ज़्यादा लोड करते हो तो उस कंडीशन में 6GB RAM का यहाँ बेनिफिट आपको देखने को मिल जाता है और Z9x वहाँ पर बिल्कुल बेहतर परफॉर्म करेगा 4GB RAM वाले T3x से। अगेन आप यहाँ पर इस गेम में भी देख सकते हो, ये भी Z9x पर जल्दी लोड हुआ as compare to vivo T3x। अभी ये गेम और देखते हैं ये किस पर पहले लोड होता है। और अब तक जो परफॉर्मेंस देखने को मिली है, अगर आप नॉर्मल टास्क करते हो तो दोनों सेम परफॉर्म करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अगर हैवी टास्क करते हो तो 6GB RAM का बेनिफिट आपको बिल्कुल देखने को मिलेगा। और अगर इस गेम में भी आप देख सकते हो ये भी Z9x पर जल्दी लोड हुआ। अब बात करते हैं गेमिंग परफॉर्मेंस की। अब यहाँ पर प्रोसेसर आपको सेम मिलता है तो परफॉर्मेंस भी सेम मिलनी चाहिए, लेकिन रैम वेरिएंट के हिसाब से देखते हैं कि क्या कोई डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले T3x की बात करें तो ये गेम पहले मैंने मीडियम ग्राफिक्स सेटिंग्स पर T3x पर रन किया और यहाँ किसी तरह का कोई इशू देखने को नहीं मिला। T3x पर ये गेम काफ़ी स्मूथ तरीके से रन होता है। फिर जब मैंने इस गेम को हाई ग्राफिक्स सेटिंग्स पर स्विच किया तो वहाँ पर ग्राफिक्स काफ़ी रियलिस्टिक देखने को मिले और गेम में थोड़ा बहुत लैग या फिर कहें फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलता है। Overall gaming performance high graphics पर भी ठीक ठाक थी। बहुत ज़्यादा सुपर स्मूथ तरीके से आप हाई ग्राफिक्स के गेम्स प्ले नहीं कर सकते। मीडियम ग्राफिक्स गेमिंग में आपको कोई इशू देखने को नहीं मिलता T3x के 4GB RAM वाले वेरिएंट पर भी।
अब बात करते हैं Z9X की। तो Z9X पर ये गेम डायरेक्ट स्विच करते हैं हाई ग्राफिक्स सेटिंग्स पर, यानी हाई ग्राफिक्स का यहाँ पर गेम प्ले आप देख सकते हो और लगभग सेम ही परफॉर्मेंस मुझे यहाँ देखने को मिली है, यानी कि 4 GB RAM और 6 GB RAM वाले रैम वेरिएंट में कोई खास डिफरेंस Gaming के लिए तो यहाँ देखने को नहीं मिला मुझे। हाई ग्राफिक्स गेम्स यहाँ भी आप माइनर लैग के साथ रन कर सकते हो और कोई खास इशू यहाँ नहीं है, लेकिन Medium Graphics Gaming में आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा और सुपर स्मूथ तरीके से आप Medium Graphics तक के गेम्स अपने दोनों ही डिवाइसेस पर रन कर सकते हो। अब रैम मैनेजमेंट के मेन पार्ट पर यहाँ नज़र डालते हैं तो 4GB और 6GB में क्या फ़र्क देखने को मिलता है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। 4GB RAM वाले T3x पर डायलर जैसा छोटा एप्लीकेशन भी क्लोज हो गया, अगेन यहाँ मैसेज भी क्लोज है और बैकग्राउंड पर कोई बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन रन नहीं हो रहे हैं, 6-7 एप्लीकेशन केवल रन हो रहे हैं। क्रोम दोनों डिवाइसेस पर क्लोज हो चुका है, लेकिन लोड पहले Z9X पर हुआ। गैलरी दोनों ही डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर बनी हुई है। कैमरा अगेन Z9X पर बना हुआ है, लेकिन T3x पर ये भी रीलोड हुआ या फिर कहें रीस्टार्ट हुआ। प्ले स्टोर दोनों डिवाइसेस पर रीस्टार्ट हुआ और कैंडी क्रश दोनों डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पर अल्ट्रा गेम मोड दोनों में चालू है। ये थोड़ा सा हैवी गेम है और ये दोनों डिवाइसेस पर क्लोज हो चुका है, यानी 6 GB RAM वाला वेरिएंट भी 7 या 8 एप्लीकेशन से ज़्यादा हैंडल नहीं कर सकता, लेकिन 4 GB RAM वाले वेरिएंट से बेहतर परफॉर्मेंस तो आपको यहाँ देखने को मिली जाती है, जो आप यहाँ पर देख भी चुके हो। एक लास्ट एप्लीकेशन और ट्राई करते हैं, देखते हैं कि क्या वो किसी डिवाइस के बैकग्राउंड पर बना हुआ है। तो ये एप्लीकेशन भी दोनों डिवाइसेस के बैकग्राउंड से क्लोज हो चुका है, लेकिन 6 GB RAM से आपको बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि 4 GB RAM वाले वेरिएंट ना तो iQOO Z9 6 का खरीदे ना ही T3x का। तो फिर मिलते हैं ऐसे किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।